ओके तो अब हमारे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि डेट फॉर्मैट को कैसे चेंज करना है आपके कैलकुलेटर में दो टाइप के फॉर्मैट है चलिए देखते हैं तो सेकंड फॉर्मैट बटन जब आप दबाएंगे तो सबसे पहले आपका डेसिमल्स आ रह तो यहाँ पर आपका आता है month, day and year format अब जब आप second दबागे जब आप enter दबाएंगे तो यह European format में आ जाएगा जो की है DD, mm and आपका year, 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 year यह वाला format मेरे को ज़्यादा comfortable लगता है बट अगर आप इसको US वाले में रखना चाहते तो भी आप कर सकते हैं which is second, enter तो पर इसको enter कर दीजे तो आपका काम हो जाएगा, thank you